देखिए, हर रिटेल इन्वेस्टर के अपने अपने इन्वेस्टमेंट के प्रेफरेंसेस होते हैं। जिनको कोई भी जोखिम नहीं लेना है वो फिक्स्ड डिपॉजिट करते हैं, जो बेहद ही अच्छा प्रोडक्ट है। जिनके गोल्स लंबी अवधि के हैं और रिटर्न्स थोड़े ज्यादा चाहिए, थोड़े से रिस्क ले सकते हैं, वो रिस्क को अफोर्ड कर सकते हैं, वो म्यूचुअल फंड्स में एसआईपी के माध्यम से इन्वेस्टमेंट करते हैं, जो लॉन्ग टर्म के लिए काफी अच्छी वेल्थ जरूर बनाकर देती है। कुछ लोग डायरेक्टली कंपनी के शेयर्स में इन्वेस्ट करते हैं, वहां पर मल्टी बैगर रिटर्न्स हिस्टोरिकली हमने देखा है कुछ कंपनीज ने दिया हुआ है, लेकिन यहाँ पर रिस्क भी बहुत ज्यादा होती है। उसी तरह कुछ लोग अपने पोर्टफोलियो में गोल्ड को भी शामिल करते हैं, अब चाहे वो ऑर्नामेंट्स के जरिए हो या तो डिजिटल गोल्ड के जरिए हो। मैंने ऑलरेडी एक गोल्ड ईटीएफ पर वीडियो बनाया था कि कैसे आप गोल्ड ईटीएफ में बिल्कुल शेयर्स की तरह बाइंग और सेलिंग कर सकते हो, अपने Demat अकाउंट में उसे रख सकते हो, अपने पोर्टफोलियो का हिस्सा बना सकते हो। और उसी गोल्ड ईटीएफ वाले वीडियो पर काफी लोगों ने MCX gold futures को लेकर भी अपने काफी ज्यादा प्रश्न पूछे हैं और उसी को लेकर मैं आज का ये वीडियो बना रहा हूं आपके साथ, जहां पर मैं आपको बताऊंगा कि अगर MCX gold futures पर किसी को ट्रेड करना हो तो किस प्रकार के कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं, क्या उनकी प्राइस टिक होती है, किस प्रकार की मार्जिन की रिक्वायरमेंट होती है, कैसे आप ट्रेड कर सकते हो, ऑनलाइन डेमो बताऊंगा। और उसी के साथ सबसे इंपॉर्टेंट चीज, छह बातें बताऊंगा जिसके वजह से गोल्ड के जो प्राइसेस हैं वो इंपैक्ट होते हैं, क्योंकि futures के अंदर कौन कारोबार करता है जिन्हें प्राइस इंपैक्ट यानी कि प्राइस के जो मूवमेंट होते हैं, चाहे बढ़त का या गिरावट का, उसका एडवांटेज उठाना हो। शुरू करते हैं इस इंटरेस्टिंग वीडियो को, आइए मिलकर सीखते हैं। अब देखिए, जैसे मैंने इंट्रो में आपके साथ कहा कि हम futures के बारे में चर्चा करने वाले हैं, तो ये कोई शेयर्स की तरह नहीं होते, ये कॉन्ट्रैक्ट होते हैं, इनकी एक एक्सपायरी डेट होती है, उन एक्सपायरी डेट पर ये जो कॉन्ट्रैक्ट होते हैं वो एक्सपायर हो जाते हैं। अब यहाँ पर गोल्ड के अलग-अलग तरीके के कॉन्ट्रैक्ट होते हैं उनके साइज के हिसाब से। ये टेबल जो आपके स्क्रीन पर आ रही है, यहाँ पर आप देख पा रहे हो चार अलग-अलग तरीके के गोल्ड के कॉन्ट्रैक्ट्स। एक होता है गोल्ड, यहाँ पर जो प्रॉफिट एंड लॉस की टिक होती है वो 100 की होती है, ये जो प्राइस कोट होता है वो 1 किलोग्राम का होता है। दूसरा होता है GOLDMINI, गोल्ड एम के नाम से ये इंस्ट्रूमेंट आपको मिल जाता है। मैं दिखाऊंगा आपको प्रैक्टिकल डेमोन्स्ट्रेशन में भी कि कैसे होता है ये, कैसे दिखता है। इसमें जो पीएनएल टिक होती है यानी कि प्रॉफिट और लॉस की टिक होती है वो 10 रुपए की होती है और ये जो प्राइस कोट होता है वो 100 ग्राम का होता है। तीसरा होता है GOLDGUINEA, यहाँ पर जो प्रॉफिट और लॉस की टिक होती है वो 1 रुपए की होती है, यहाँ पर जो ये प्राइस कोट होता है वो 1 ग्राम का होता है। और होता है GOLDPETAL, यहाँ पर भी पीएनएल टिक जो है वो 1 पॉइंट की होती है यानी कि 1 रुपए की होती है और यहाँ पर जो प्राइस कोट है वो 1 ग्राम का ही होता है। तो ये जो प्राइस टिक की मैं बात कर रहा हूँ, यहाँ पर अगर बड़े गोल्ड की बात करें तो वहां पर अगर 1 रुपया भी नीचे हो गया गोल्ड का भाव और आपने बाय करके रखा है तो आपका 100 रुपए का नुकसान हो जाता है।
वहीं पर अगर आपने बाय करके रखा हुआ है, एक पॉइंट बढ़ गया, यानी कि गोल्ड का दाम एक रुपए से बढ़ा, तो आपका सौ रुपए का प्रॉफिट होता है। यूजुअली जो गोल्ड प्रॉपर MCX फ्यूचर की कमोडिटी है, इसकी जो लॉट साइज है वो बहुत बड़ी है। रिटेल जो ट्रेडर्स होते हैं उनके लिए ज्यादा सुटेबल नहीं होता है। GOLDMINI एक अच्छा प्रोडक्ट होता है। अगर कैपिटल आपके पास कम है तो GOLDPETAL GOLDGUINEA की तरफ भी कोई इंसान जा सकता है, वहां पर भी ट्रेडिंग के प्रोस्पेक्टिव से गोल्ड की प्राइस मूवमेंट का एडवांटेज उठा सकता है। अब प्रैक्टिकली मैं आपको दिखा देता हूं कि किस प्रकार से आप इसे कर भी सकते हो। अब जैसे कि मैंने आपको बताया ये सारे कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं और इन्हीं कॉन्ट्रैक्ट्स पे जब मैं क्लिक करता हूं तो यहाँ पर आप देख पा रहे हो कि ये 21 अप्रैल फ्यूचर यानी कि अप्रैल की इसकी एक्सपायरी डेट होती है, ठीक है। उसके बाद ये आप देख पा रहे हो 21 मार्च फ्यूचर 21 ईयर है, ठीक है। तो ये मार्च के आखिरी डेट पर इस फ्यूचर की जो एक्सपायरी है वो हो जाती है। उसके बाद GOLDMINI में हम देख पा रहे हैं इसकी जो एक्सपायरी है वो अप्रैल में होनी है, 5 अप्रैल को, ठीक है। उसके बाद GOLDPETAL को देखें तो उसकी जो एक्सपायरी है वो मार्च में होने वाली है, यानी कि आखिरी दिन पर। तो हर कॉन्ट्रैक्ट ही यहाँ पर एक्सपायरी होती है। अब मैं यहाँ पर FYERS का ये जो प्लेटफॉर्म है उसे यूज कर रहा हूँ। FYERS के साथ सबसे बढ़िया एडवांटेज ये होती है क्योंकि हर मंथ एक्सपायरी हो जाती है, तो अगर हमें कंटिन्यूस चार्ट देखना हो अपने किसी प्राइस ट्रेंड को यहाँ पर डिस्क्राइब करने के लिए तो उसमें हमें काफी हेल्प मिल जाती है। कंटिन्यूस चार्ट वाला जो ये फीचर है वो आपको कहीं पर भी किसी भी और ब्रोकर के साथ नहीं मिलेगा, केवल और केवल FYERS के साथ ही मिलेगा। तो इसमें ये आपको एक बहुत ही बढ़िया एडवांटेज हो जाती है कि आप कंटिन्यूस चार्ट को देख सकते हो ताकि आप एक इंट्यूशन बिल्ड कर सको, आप प्राइस मूवमेंट की जो भी यहाँ पर एक्टिविटीज है उसे ट्रैक कर सको। और दूसरा सबसे अच्छा एडवांटेज मिल जाता है Single Margin Account का, जिसका मतलब ये है कि अगर आपके पास जो भी फंड्स अवेलेबल है, जो भी आपने FYERS के Trading account में डिपॉजिट कर रखे हैं, वो सारे फंड्स आप इक्विटीज के लिए भी यूटिलाइज कर सकते हो और कमोडिटीज के लिए भी यूटिलाइज कर सकते हो। उदाहरण के तौर पर सुबह को मैंने intraday trading के लिए उन फंड्स को यूटिलाइज किया और शाम को मैंने MCX gold futures के लिए वो सारे जो फंड्स हैं यूटिलाइज किए। तो ये एक अच्छी फ्लेक्सिबिलिटी मुझे मिल जाती है अगर मेरे पास FYERS के साथ अकाउंट है तो। अब यहाँ पर मैं एक कॉन्ट्रैक्ट में आपको ट्रेड करके बताता हूँ, जैसे कि मैं ये वाला कॉन्ट्रैक्ट सिलेक्ट कर देता हूँ। यहाँ पर जैसे ही मैं यहाँ पर बाय पर जाता हूँ तो एक जबरदस्त फीचर मैं आपको बताता हूँ, बीओ यानी कि ब्रैकेट ऑर्डर। अब ये फीचर भी आपको FYERS के साथ ही प्राप्त हो जाता है। यहाँ पर आप लिमिट ऑर्डर लगा सकते हो। मान लीजिए जो भी प्राइस चल रही है उससे मैंने बीस रुपए से कम की प्राइस को यहाँ पर लिमिट प्राइस में डाल दिया और मैंने स्टॉप लॉस लगा दिया कि 30 पॉइंट अगर ये नीचे गिर जाए तो मेरा स्क्वायर ऑफ हो जाए, यानी कि मेरा जो लॉस है वो लिमिटेड 30 पॉइंट्स तक हो और प्रॉफिट जो है मुझे, मुझे जो है 50 पॉइंट का यहाँ पर लेना है। तो ये दोनों चीजें मैं यहाँ पर एंटर कर दूंगा और बाय पर यहाँ पर क्लिक कर दूंगा। अब ब्रैकेट ऑर्डर का एडवांटेज यही होता है दोस्तों कि यहाँ पर आप स्टॉप लॉस सेट कर सकते हो, अपना जो रिस्क एपिटाइट है उसके अनुसार अपना जो प्रॉफिट है उसे सेट कर सकते हो आपके रिवॉर्ड के अनुसार। और यहीं पर मार्जिन कैलकुलेटर भी होता है। अगर आपको मार्जिन जाननी है कि इस पर्टिकुलर कॉन्ट्रैक्ट में कितनी मेरे को मार्जिन लगेगी, तो वो भी आप FYERS के ही मार्जिन कैलकुलेटर को यूज कर कर आसानी से समझ सकते हो कि कितने कैपिटल की रिक्वायरमेंट आपको यहाँ पर लगेगी। तो देखा आपने कितना सिंपल और इजी है गोल्ड के MCX futures में कामकाज करना। मैं पर्सनली ये रिकमेंड करता हूं कि जब भी आप futures में ट्रेड करो तो स्टॉप लॉस के साथ करो, और वहीं पर अगर आपको ये ब्रैकेट ऑर्डर वाला फीचर भी मिल जा रहा है FYERS की तरफ से, तो ये वर्थ है, आप उस फीचर को यूज करें और अपने रिस्क को लिमिटेड रखें। ब्रैकेट ऑर्डर के बारे में या Single Margin Account के बारे में या FYERS के बारे में आपको ज्यादा जानकारी चाहिए तो मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक्स डाल रखी है, आप जरूर उन्हें पढ़िए, समझिए कि ये चीजें क्या होती है, इन डेप्थ जानकारी पहले हासिल कीजिए futures में कामकाज करने से पहले, ताकि आपको हर एक चीज क्लियर हो पाए और आपको अच्छे से समझ में भी आए कि इसमें क्या-क्या चीजें इन्वॉल्व रहती है और किस प्रकार की रिस्क भी इन्वॉल्व होती है। FYERS के साथ अगर आपको Demat और Trading account ओपन करना है तो नीचे उसकी भी लिंक आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में ही, आप उस लिंक के माध्यम से अकाउंट ओपन कर सकते हो। और आप एक बार FYERS को जरूर ट्राई कीजिए, क्योंकि यहाँ पर इनका जो कस्टमर Support Team है, इनका जो पूरा ओवरऑल प्लेटफॉर्म है वो काफी यूनिक है, ग्लिच फ्री है, तो यहाँ पर आपको किसी भी दिक्कतों का सामना नहीं करना पड़ता है। तो अब बढ़ते हैं वीडियो के दूसरे सेक्शन पे। देखिए, अगर आपको futures में कामकाज करना है, जैसे मैंने शुरुआत में कहा था, इसका मतलब यह है कि आपको प्राइस मूवमेंट का एडवांटेज उठाना है। अब प्राइस मूवमेंट का एडवांटेज उठाने के लिए ये भी तो चीजें समझनी पड़ेंगी कि कौन सी ऐसी चीजें जो प्राइस को इम्पैक्ट करती है, यानी कि प्राइस की जो ये मूवमेंट है वो लाती है। तो पहली जो पॉइंट है वो है इन्फ्लेशन की। देखिए, इन्फ्लेशन जब भी बढ़ जाता है तो करेंसी की वैल्यू घट जाती है, और जब करेंसी की वैल्यू घट जाती है तो काफी सारे इन्वेस्टमेंट प्रोडक्ट्स फेल हो जाते हैं आपको बेहतरीन रिटर्न्स प्रोवाइड कराने में। ऐसे में गोल्ड में निवेश कर कर आप अपने रिस्क को हेज कर सकते हो। अब चाहे आप futures के माध्यम से निवेश कर रहे हो या तो आप ईटीएफ के माध्यम से कर रहे हो, वो चॉइस आपकी रहेगी, लेकिन ये एक ऐसा पैरामीटर है जो प्राइस में इंपैक्ट लाता है। दूसरी पॉइंट होती है इंपोर्ट ड्यूटी की। जब भी इंपोर्ट ड्यूटी बढ़ती है तो स्वाभाविक सी बात है गोल्ड प्राइसेस में उसका इंपैक्ट आ जाता है, क्योंकि ये जो भी प्राइसेस आपने देखी futures पर, ये सारे टैक्सेस इंक्लूड करके प्राइस होती है, इसमें इंपोर्ट ड्यूटी भी इंक्लूडेड रहती है। और India एक सेकंड लार्जेस्ट कंज्यूमर है अगर हम गोल्ड की बात करें, यहाँ पर खपत बहुत ज्यादा रहती है, डिमांड जो है वो काफी हाई रहती है और उसे मीट करने के लिए हम काफी सारा गोल्ड जो है वो इंपोर्ट करते हैं। तो इंपोर्ट ड्यूटी एक ऐसा इंपॉर्टेंट की पैरामीटर होता है जो गोल्ड के प्राइसेस को इम्पैक्ट करता है। अगर इंपोर्ट ड्यूटी बढ़ जाती है प्राइसेस में हमें वो डिफरेंस देखने मिलता है, अगर इंपोर्ट ड्यूटी कम भी होती है तो भी प्राइसेस में उसका रिफ्लेक्शन जो है वो बहुत ही क्विकली रैपिडली आ जाता है। तीसरा पैरामीटर होता है करेंसी का पैरामीटर। दोस्तों, गोल्ड जो है वो इंटरनेशनल कमोडिटी है और ये हमेशा यूएस डॉलर्स में ट्रेड होता है। तो जब भी हम इंपोर्ट करते हैं तो करेंसी का बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल होता है यहाँ पर।
क्योंकि ये आईएनआर और यूएसडी के बीच में कन्वर्जन होता है। तो यहाँ पर करेंसी पर भी आपको बारीकी से नजर बनाकर रखनी कि उसमें किस प्रकार की वोलेटिलिटी आ रही है, प्राइसेस घट रहे हैं, बढ़ रहे हैं, वो भी जो एक पैरामीटर है वो गोल्ड के प्राइसेस को इम्पैक्ट करता है। चौथी पॉइंट है demand and supply. Basic economics है दोस्तों, आप जब भी न्यूज पर अच्छी पकड़ रखते हो, यानी कि न्यूज के साथ अपडेटेड रहते हो, तो आपको ये चीज इजीली आइडेंटिफाई हो जाती है कि किस प्रकार की गोल्ड की डिमांड हमारी कंट्री लेवल पर चल रही है। तो जब भी डिमांड ज्यादा है और सप्लाई कम है तो ये एक इवेंट हो जाता है जहां पर प्राइस की बहुत ही बड़ी फ्लक्चुएशन हमें देखने मिलती है और इसी पर्टिकुलर फैक्टर को आपको कंसीडर भी करना चाहिए जब भी आप गोल्ड में प्राइसेस के मूवमेंट के हिसाब से किसी भी ट्रेडिंग स्ट्रेटेजी को अपने डेवलप कर रहे हो। तो पांचवी पॉइंट जो बहुत पॉपुलर पॉइंट है, इंडियन ज्वेलरी मार्केट। ठीक है, ये आपको जरूर ध्यान में रखना चाहिए जब भी आप गोल्ड में अपनी किसी प्राइस मूवमेंट को लेकर स्ट्रेटेजी को डेवलप कर रहे हो, क्योंकि यहाँ पर जैसे मैरिजेस हो गए, दिवाली हो गए, ऐसे जो भी बड़े-बड़े इवेंट्स होते हैं, जो ओकेशंस होते हैं, ट्रेडिशनली जहां पर लोग गोल्ड को बाय करना प्रेफर करते हैं, गोल्ड में इन्वेस्ट करना प्रेफर करते हैं, ऐसे पर्टिकुलर इवेंट्स पर आपको गोल्ड में एक अच्छा प्राइस मूवमेंट मिल जाता है और उन्हीं इवेंट्स को कंसीडर करके आप अपनी एक इफेक्टिव ट्रेडिंग स्ट्रेटेजी भी डेवलप कर सकते हो। आखिरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है गवर्नमेंट रिजर्व्स को लेकर। गवर्नमेंट रिजर्व्स के भी आंकड़ों पर आपको ध्यान देना पड़ेगा, थोड़ी सी रिसर्च करनी पड़ेगी। सारी चीजें ओपन सोर्स गूगल के माध्यम से आपको मिल जाती है, क्योंकि यहाँ पर गवर्नमेंट को भी अपने जो रिजर्व्स है वो मेंटेन करने होते हैं। गवर्नमेंट पीरियोडिकली गोल्ड में बाइंग और सेलिंग करती है आरबीआई के द्वारा। तो यहाँ पर जब भी ऐसे कोई भी बाइंग सेलिंग होती है तो वो भी बड़े लेवल पर होती है, तो वहां पर गोल्ड के प्राइसेस में आपको एक इम्पैक्ट देखने मिलता है, चाहे वो अप का हो चाहे डाउन का हो। अकॉर्डिंगली अगर गवर्नमेंट उसमें बाय कर रही है तो डेफिनेटली प्राइसेस बढ़ेंगे, गवर्नमेंट सेल करती है तो वहां पर डेफिनेटली प्राइसेस जो है वो गिरेंगे। तो इस पर्टिकुलर इंफॉर्मेशन पर भी आपको जरूर ध्यान देना पड़ेगा जब भी आप गोल्ड में खास करके MCX futures के द्वारा प्राइस मूवमेंट की स्ट्रेटेजीज को डेवलप कर रहे हो। तो, तो ये थे छह इंपॉर्टेंट पैरामीटर्स जिनके वजह से गोल्ड प्राइसेस में इंपैक्ट आता है। अगर आपको लगता है कि कोई और भी पैरामीटर्स है तो उसे जरूर नीचे कमेंट्स के माध्यम से आप लिखिए, ताकि हमारी जो पूरी कम्युनिटी है उन्हें उस चीज की एक अच्छी जानकारी प्राप्त हो सके। अब मेरे हिसाब से इन छह पॉइंट्स को एक जगह लिख के रखिए, ताकि आप जब भी अपनी स्ट्रेटेजी को डेवलप कर रहे हो किसी एक पर्टिकुलर पॉइंट को बेस बनाकर, तो आप उस पॉइंट के साथ दूसरे पॉइंट्स को जरूर एक बार रिव्यू कर दीजिए कि आपस में कोई चीज, कोई इवेंट, बड़ा सा इवेंट मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ, वो क्लैश तो नहीं हो रहा है, जिससे आपको अपने रिस्क रिवॉर्ड रेशो को डिजाइन करने में और डिफाइन करने में काफी मदद मिलेगी, काफी हेल्प प्रोवाइड हो जाएगी आपकी। तो मैं आशा करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर कर मुझे सिग्नल जरूर दीजिएगा, और अगर आपको लगता है इस इन्फॉर्मेशन से किसी और का भी फायदा हो सकता है तो इस वीडियो को आप जरूर उनके साथ शेयर कीजिए। इसी तरह के फाइनेंशियल टॉपिक्स मैं अपने इस यूट्यूब चैनल पर कवर करता रहता हूँ, तो अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार हो तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए, बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि मेरे आने वाले सारे वीडियोस का अपडेट आप तक आ सके।
करते हैं कंक्लूड इस वीडियो को, जल्द मिलते हैं किसी और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक अपने हेल्थ का और वेल्थ का जरूर अच्छे से ख्याल रखिएगा।